बिस्मिल्ला रह्मान रहीम, असलाम अलीकूम, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी एक बहुत ही इनर्जेटिक और हेल्दी रेसिपी, डेट बॉल्स की. खजूर के लड़ू बहुत टेस्टी बनते हैं, इस रेसिपी में मेहनत थोड़ी ज्यादा होती है, लेकिन इस मेहनत का फल जो हमें वो बहुत मज़ेका मिलता है. डेट बॉल्स को हम रमजान के लिए भी बना कर रख सकते हैं और रिटीन में भी खा सकते हैं. तो चले अब चलते हैं, रेसिपी की तरफ, बिस्मिल्लाहरुर्णिर्रहीम. पांच किलो ली हैं, मैंने खजूरे, आप अपनी मर्जी की कोई सी भी ले सकते हैं, मैंने यहाँ पर असील खजूर ली है, ये थोड़ी सॉफ्ट होती है. सबसे पहले मैंने खजूरों को अच्छी तरह से दो के खुश कर लिया था, और उसके बाद इनको खोल के अच्छी तरह से साफ कर लिया था, और इनकी गुट्लिया निकाल दी थी. चैले जी, अब मैंने लिया है एक फूट प्रोसेसर और इसमें मैं सबसे पहले बदाम क्रश करूँगी. जितने भी बदाम आप डालना चाहते हैं, अगर आप उनको चील के डालना चाहें, आपकी अपनी चॉइस है. और मैं यहाँ पर बगएड चीले क्रश कर रही हूँ. यह देखें जी, बदाम मेरे क्रश हो गई है. बदाम निकालने के बाद, अब मैं इसी जग में थोड़ी सी खजूरे डालूँगी, और इनको ग्रैट करूँगी. सबसे पहले हम मशीन को चलाएंगे पल्स मोट पे, ताके खजूरे थोड़ी नरम हो जाएं, और उसके बाद हम इनको हाई स्पीड में मैश कर लेंगे. ताके जो हमारी मशीन का ब्लेड है, वो कहीं तूटना जाए. और अगर आप चाहें, तो खजूरों को हावन दस्ता पे भी मैश कर सकते हैं. अब इसी तरह मैं सारी खजूरों को थोड़ा-थोड़ा करके मैश कर लोगी, और इनको एक किसी खुले बटन पे निकाल दूँगी. यह देखें, माशालला से, खजूरे हमारी मैश हो गई हैं, अब चलते हैं, नेक्स्ट सेप की तरफ, बिसमिल्लाय रह्मान रहीम, एक वोक में मैं ले रही हूँ, फाइफ टेबल स्पोन देसी घी, घी मेल्ट होने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी ड्राइफ फ्रूट् और उसके बाद बारी कटे हुए पिस्ते, और चारो मगस, आप अपनी मर्जी के कोई से भी ड्राइफ फ्रूट्स डाल सकते हैं, और अब मैं इनको फ्राइफ करूँगी लो फ्लेम पे तकरीबन एक से दो मिनिट के लिए, ताकि ड्राइफ फ्रूट्स की अपनी जो नमी ह वो खत्म हो जाए और हमारी जो डेट पॉस हैं वो लॉंग टाइम के लिए हम सको स्टोर कर सके, चले जी ड्राइफ फ्रूट्स मेरे फ्राइ हो गए थे और अब मैंने इसमें डाल दी हैं मैश की हुई खजूरे, अब ये थोड़ा मेहनत तलब काम है और सबसे पहले तो आ आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ और ये देखें माशाला से हमारी कजूरे अच्छी तरह से मिक्स हो गई हैं, दस से पंदरा मिनिट हम वेट करेंगे और बेटेरियल जब थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो हम इनकी बॉल्स बनाएंगे, मैंने बॉल्स बहुत बड़ कर सकते हैं, ये देखें जी एक बॉल मेरी रेडी हो गई है, और इसी तरह पें बाकी बॉल्स को भी रेडी कर लोगी, डेट बॉल्स बहुत मज़े की बनती हैं, आप यकीन मानें जब आप एक बॉल खाएंगे तो आप खुद को बहुत इरजेटिक फील करेंगे, डेट ब बॉल्स जो हैं, मेरी वो अल्मोस्ट रेडी हो गई है, अब बारी आती है इनकी कोटिंग की, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, एक डी प्लेट में मैंने लिया है कोकोनट पाउडर, अब वन बाए वन मैं सारी बॉल्स को कोकोनट पाउडर में डाल के रोल कर दूँगी, और फ उमीद करती हूँ, आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी, आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ करता है, और अपना फीडबैक मेरे साथ कोमेट सेक्शन में शेर करना है, वीडियो को लाइक और शेर करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, मिलते हैं इंशा झाल झाल